बढ़ते बच्चों के लिए जितना जरूरी होता है कैलसियम उतना ही जरूरी मैनोपॉस से गुजर रही महिलाओं को भी इस नियूट्रियंट की जरूरत होती है चलिए बताते हैं कि मैनोपॉस से गुजर रही महिलाओं के लिए कैलसियम क्यों जरूरी है Health website Medscape के मुताबिक Menopause के दोरान महिलाओं में estrogen हॉर्मोन का बनना कम हो जाता है estrogen periods को regulate करता है इसके अलावा ये हॉर्मोन कैलसियम को शरीर में अब्जॉब करने में मदद करता है estrogen के production में कमी होने पर खाने से कैलसियम को बनाने की शमता कम होने लगती है इसलिए doctors कैलसियम लेने की सलहा देते है Menopause के बाद महिलाओं में हड्डियों के तूटने यानि की osteoporosis का खतरा काफी बढ़ जाता है इसलिए कैलसियम की ज़रुद काफी बढ़ जाती है एक study के मुताबिक Menopause के अगले 5 सालों में 10 प्रितिशत महिलाओं की हड्डियों का वजन कम होने लगता है जिससे fracture का खतरा बढ़ जाता है मायो क्लीनिक के अनुसार Menopause के दौरान महिलाओं को हर रोज 1200 mg कैलसियम लेना जरूरी होता है लेकिन ध्यान रहे कि कैलसियम के बहतर अव्शोशन के लिए विटामिन D को भी कैलसियम के साथ ले